कनाडा के बाद अब अमेरिका भी भारत पर खालिस्तानी आतंकी gurpatwant singh pannu की हत्या की साजिश रचने का आरोप लगा रहा था। भारत ने बहुत दिन तक अमेरिका की बातें सही, लेकिन अब पीएम मोदी ने अमेरिका से खरी-खरी बात कह दी है। खालिस्तानी आतंकी और अलगाववादी समूह सिख फॉर जस्टिस का सरगना gurpatwant singh pannu के मर्डर प्लांट को लेकर भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पहली बार कोई बयान दिया है। बता दें कि निज्जर की हत्या पर कनाडा के बाद अमेरिका भी पन्नू के मर्डर प्लान का जिम्मेदार भारत को ठहरा रहा था। अमेरिका यह दावा कर रहा है कि भारत की जांच एजेंसियों के लोग अमेरिकी नागरिक पन्नू की हत्या करने का पूरा प्लान सेट कर चुके थे, जिसे अमेरिकी एजेंसियों ने पूरा नहीं होने दिया। अमेरिकी न्याय विभाग ने भारत सरकार के एक सेवारत अधिकारी पर Nikhil Gupta के जरिए पन्नू की हत्या की साजिश रचने का आरोप लगाया था। प्रधानमंत्री ने अमेरिका को भारत पर लगाए आरोपों पर गौर करने की बात कही है और अमेरिका में होने वाली भारत विरोधी गतिविधियों पर भी सुनाया है। समाचार पत्र फाइनेंशियल टाइम्स को एक इंटरव्यू देते हुए पीएम मोदी ने कहा, अगर हमारे नागरिक ने कुछ भी अच्छा या बुरा किया है तो उस पर हम गौर करने के लिए तैयार हैं। हमारी प्रतिबद्धता कानून के शासन के प्रति है। पीएम मोदी ने अमेरिका में चरमपंथी समूहों द्वारा की जा रही भारत विरोधी गतिविधियों को लेकर भी बयान देते हुए कहा, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता की आड़ में यह तत्व डराने, धमकाने और हिंसा भड़काने में लगे हुए हैं। अमेरिका से भारत के रिश्तों को लेकर पीएम मोदी ने कहा कि दोनों तरफ से इस रिश्ते को मजबूत करने का व्यापक समर्थन है, जो एक परिपक्व और स्थिर साझेदारी का स्पष्ट संकेत देता है। मुझे नहीं लगता कि कुछ घटनाओं को दोनों देशों के राजनयिक संबंधों से जोड़ना उचित है। क्या पन्नू मुद्दे पर अमेरिकी एजेंसियां भारत पर दबाव डाल रही हैं, इस सवाल को लेकर जवाब देते हुए पीएम मोदी ने कहा, दुनिया एक दूसरे से जुड़ी होने के साथ-साथ एक दूसरे पर निर्भर भी है। यह वास्तविकता हमें यह मानने के लिए मजबूर करती है कि सभी मामलों पर पूर्ण सहमति सहयोग के लिए पूर्व शर्त नहीं हो सकती। पिछले महीने ही अमेरिकी न्याय विभाग ने अभियोग खोला था, जिसमें भारत सरकार के एक सेवारत अधिकारी जेल में बंद Nikhil Gupta के जरिए पन्नू की हत्या की कोशिश का आरोप लगाया था। उन्होंने दावा किया था कि गुप्ता ने एक हिटमैन को काम पर रखा, जो अमेरिकी कानून प्रवर्तन का ही एक अंडरकवर एजेंट निकला। इस आरोप के जवाब में भारत ने स्वीकार किया कि उसे अमेरिका से इनपुट प्राप्त हुए हैं। इस मुद्दे की जांच के लिए एक उच्च स्तरीय जांच समिति के भी गठन करने की घोषणा की गई है। ऐसे ही कंटेंट्स के लिए Shabd Sanchi के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे दूसरे वीडियोस का भी आनंद उठाते रहें। धन्यवाद।